South superstar Prabhas film Baahubali के बाद काफी लाइमलाइट में आ गए थे। इस मूवी की एकाएक सक्सेस के बाद फैंस के बीच उनकी पॉपुलैरिटी काफी ज्यादा बढ़ गई है। Prabhas इतने फेमस हो गए हैं कि मैडम तुसाद म्यूजियम में उनका वैक्स स्टैच्यू तक बना दिया गया। जी हाँ, Prabhas पहले साउथ एक्टर बताए जाते हैं जिनका वैक्स स्टैचू जो कि इस म्यूजियम में बनाया गया है। लोगों ने इसे काफी ज्यादा पसंद भी किया। अब adipurush एक्टर का एक और स्टैचू मैसूर के कर्नाटक के म्यूजियम में स्थापित किया गया है, लेकिन इसे देखने के बाद लोगों का इसे बनाने वाले पर गुस्सा फूट गया। बाहुबली प्रोड्यूसर शोबू यारलागद्दा ने Prabhas के नए स्टैचू पर कमेंट किया है। उन्होंने गलत तरीके से स्टैचू बनाने पर म्यूजियम वालों को फटकार तक लगाई है। दरअसल प्रोड्यूसर ने लिखा है कि यह आधिकारिक रूप से लाइसेंस प्राप्त कार्य नहीं है और हमारी अनुमति या जानकारी के बिना ये कार्य किया गया है। हम इसे हटाने के लिए तत्काल कदम उठाएंगे।